दोस्तों, एक बार लो बीमारियाँ, बुढ़ापा, किसी भी प्रकार की कमजोरी आपसे कोसों दूर रहेंगी। और दोस्तों, आपकी आँखें और दिमाग भी तेज होगा और कमर दर्द, थकान या मोटापा, खून की कमी आपको सौ सालों तक नहीं होगी। नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज जो हम आपके लिए वीडियो लेकर आए हैं वो बहुत ही खास है, क्योंकि दोस्तों आज की जो वीडियो है उसमें जो औषधि बताई गई है, अगर आप इसका सेवन करते हैं तो आपके अनेक बीमारियाँ दूर रहेंगी, आपकी आँखों की रोशनी इससे बढ़ जाएगी। अगर आपकी आँखें कमजोर हैं, आँखों से नहीं दिखाई देता, दूर की नजर कमजोर है या पास की नजर कमजोर है, उसमें आपको ये बहुत ही फायदा करेगी। शरीर में आपके ताकत सी आ जाएगी इस औषधि के सेवन से। अगर आपकी हड्डियां कमजोर रहती हैं, हड्डियों में दर्द रहता है, जोड़ों में दर्द रहता है, तब भी ये नुस्खा आपके लिए बहुत ही काम आने वाला है। आपकी इससे कैल्शियम की कमी दूर हो जाएगी। दोस्तों, अगर आपको मोटापा है तब भी आपका मोटापा इससे दूर होगा, पेट के रोग दूर हो जाएँगे इससे। और दोस्तों, आपकी बॉडी भी स्ट्रॉन्ग बन जाएगी और बॉडी अगर स्ट्रॉन्ग होगी तो आपकी अनेक बीमारियां आपसे दूर रहेंगी, क्योंकि इससे आपकी immunity पावर भी बूस्ट होगी। अंदर से भी आप स्ट्रॉन्ग रहेंगे और बाहर से भी आप स्ट्रॉन्ग रहेंगे अगर आप इस औषधि का सेवन करते हैं। तो चलिए आपको बताते हैं उस औषधि में क्या-क्या सामग्री आपने डालनी है, कैसे बनाना है और कैसे आपने इस औषधि का सेवन करना है। दोस्तों, आपने इस औषधि को बनाने के लिए दो चम्मच अलसी लेने हैं। दोस्तों, अलसी बहुत ही फायदेमंद होती है। अलसी में ओमेगा थ्री फैटी एसिड होता है। दोस्तों, अलसी खाने से कई सारे फायदे मिलते हैं, जैसे कि ब्लड शुगर लेवल कंट्रोल में रहता है अगर इसका सेवन करते हैं, कोलेस्ट्रॉल का लेवल भी कम रहता है, बैड कोलेस्ट्रॉल का, और वजन कम करने में भी ये हमारी मदद करती है। पाचन शक्ति भी इससे बढ़ जाती है। अगर हमारी पाचन शक्ति ठीक रहेगी तो जो भी खाना हम खाएँगे वो अच्छे से पच जाएगा और इससे अनेक बीमारियाँ आपकी ठीक रहेगी। दिल में खून का बहाव है जो वो अच्छे से होगा अगर आप अलसी का सेवन करते हैं। दोस्तों, अलसी बहुत ही फायदेमंद है। ये छोटे-छोटे दिखने वाले बीज बहुत ही उपयोगी होते हैं। अगर आप अलसी का सेवन करते हैं तो आपका मोटापा भी कंट्रोल में रहता है। इसमें ओमेगा थ्री भरपूर मात्रा में पाया जाता है, जो कि रक्त प्रवाह को बेहतर करके खून के जमने या थक्का बनने से रोकता है और हार्ट के लिए भी ये बहुत ही फायदेमंद है। कोलेस्ट्रॉल लेवल इससे ठीक रहता है। तो आपने अलसी का लेना है दो चम्मच। दोस्तों, डिस्क्रिप्शन में भी हम लिख देंगे कि कितनी कितनी सामग्री लेनी है और उसकी हम लिंक भी दे देंगे आपको, अगर आपको अपने आसपास नहीं मिल रही। तो दोस्तों, आपको चाहिए इसमें एक चम्मच chironji. Chironji दोस्तों बहुत ही फायदेमंद है। chironji की तासीर ठंडी होती है, इसलिए गर्मियों में इसका खास तौर से प्रयोग किया जाता है। इसमें प्रोटीन भरपूर मात्रा में पाया जाता है। कुछ मात्रा में इसके सेवन से शरीर की प्रोटीन की आवश्यकता पूरी हो जाती है। आप चाहे तो इसे कच्चे रूप में भी खा सकते हैं या फिर किसी भी स्वीट डिश में भी डालकर खा सकते हैं, लेकिन हम इसका प्रयोग यहाँ पर औषधि बनाने के लिए कर रहे हैं। दोस्तों, इससे शारीरिक कमजोरी भी दूर हो जाती है। खासतौर पर इसका प्रयोग मीठी चीजें बनाने में किया जाता है। इसमें पोषक तत्व भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं, जो कि स्वास्थ्य के लिए बहुत ही फायदेमंद है। दोस्तों, chironji में प्रोटीन की मात्रा काफी पाई जाती है, इसलिए ये हमारे शरीर के लिए बहुत ही फायदेमंद है। यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि chironji को चारोली, प्यार या प्याल भी कहा जाता है। ये एक बीज की गिरी होती है, खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होती है। और दोस्तों, chironji दो प्रकार की वस्तुओं को कहते हैं। एक तो जो मंदिर में प्रसाद के रूप में चढ़ाई जाती है वो है chironji दाना, और दूसरी है जो हमें वृक्ष के फलों की गुठली से मिलती है, जो फलों की गुठली फोड़कर निकल जाती है, जिसे बोलचाल की भाषा में प्याल, प्रियाल या फिर चारोली या chironji भी कहते हैं। दोस्तों, chironji से हमारे स्वास्थ्य को काफी फायदा मिलता है, हमारा स्वास्थ्य इससे ठीक रहता है अगर हम chironji का सेवन करते हैं। न सिर्फ स्वास्थ्य बल्कि हमारी ब्यूटी भी इससे बढ़ती है। दोस्तों, chironji एक तरह का सूखा मेवा ही होता है। इसमें बहुत मात्रा में खनिज पाया जाता है, विटामिन पाए जाते हैं, जो कि हमारे लिए बहुत ही फायदेमंद है। और दोस्तों, आपको चाहिए बारह बादाम। बादाम के फायदे तो आप जानते ही होंगे। दोस्तों, बादाम में मोनोसैचुरेटेड फैट, प्रोटीन और फाइबर की भरपूर मात्रा पाई जाती है। इतना ही नहीं, बादाम खाने से दोस्तों लीवर कैंसर का खतरा कम हो जाता है, क्योंकि इसमें विटामिन ई काफी मात्रा में होता है। बादाम में मौजूद विटामिन ई अधिक उम्र में आंखों और दिल को होने वाले नुकसान से बचाता है। दोस्तों, बादाम से भरपूर फायदे हमें मिलते हैं क्योंकि ये विटामिन और प्रोटीन का खजाना है, इसलिए आप बादाम को भी अपने डेली रूटीन में जरूर शामिल करें। यहाँ पर दोस्तों हम बारह बादाम इस औषधि में डाल रहे हैं। अब दोस्तों आपने लेना है दो चम्मच सूखा नारियल पाउडर। नारियल पाउडर को तो आप जानते ही होंगे, सूखा नारियल ये बहुत ही फायदे करता है। नारियल में डाइटरी फाइबर होता है जिससे दिल संबंधी बीमारी नहीं होती और हमारे लिए फायदेमंद होता है। इसे खाने से शरीर में फाइबर की मात्रा पूरी हो जाती है, जिससे कि हमें भूख नहीं लगती और हमारा मोटापा भी कंट्रोल में रहता है। दिमाग भी इससे तेज होता है। अल्जाइमर जैसी घातक बीमारी होने के चांसेस भी कम हो जाते हैं अगर आप इसका सेवन करते हैं। दोस्तों, इसको नियमित रूप से खाने से आपका इम्यून सिस्टम भी मजबूत होता है। बार-बार कोई भी व्यक्ति हो वो बीमार नहीं पड़ता अगर इसका सेवन करते हैं। अगर किसी पुरुष को इनफर्टिलिटी की समस्या है तो उसके लिए भी ये फायदेमंद है। और दोस्तों, महिलाओं को खून की कमी अक्सर हो जाती है, खून की कमी के कारण उन्हें एनीमिया हो जाता है, तो वो भी औरतों की शिकायत इससे दूर हो जाती है। और दोस्तों, इसमें आयरन काफी मात्रा में पाया जाता है। हमारे शरीर में इसको खाने से आयरन की कमी भी पूरी हो जाती है। गठिया का दर्द भी इससे ठीक हो जाता है सूखे नारियल के सेवन से। और दोस्तों, अब आपने लेना है एक मुट्ठी मखाने। मखाने भी हमारे लिए बहुत ही फायदेमंद होती हैं। ज्यादातर डायबिटीज पर्सन को मखाने खाने से बहुत ही फायदे मिलते हैं। इसको फॉक नट या कमल के बीज भी कहा जाता है। दोस्तों, मखाने से मिठाई, नमकीन और खीर भी बनाई जाती है। मखाना पौष्टिकता से भरपूर होता है क्योंकि इसमें मैग्नीशियम होता है, पोटेशियम होता है, फाइबर होता है, आयरन, जिंक, ये सब भरपूर मात्रा में पाया जाता है, इसलिए इसके खाने से हमें बेहद फायदे मिलते हैं। अगर एक मुट्ठी हर रोज मखाने भी खा लिए तो हमारा शरीर इतना स्ट्रोंग हो जाता है दोस्तों, क्योंकि इसके खाने से मधुमेह की समस्या ठीक हो जाती है, कोलेस्ट्रॉल लेवल ठीक रहता है। मधुमेह के जो रोगी होते हैं, अगर मखानों का सेवन रोज करते हैं तो उनकी ये समस्या ठीक हो जाती है। धीरे धीरे इंसुलिन बनने लगता है और शुगर की मात्रा कम हो जाती है शरीर में और धीरे धीरे शुगर रोग भी उनका खत्म हो जाता है। दिल के लिए बहुत ही फायदेमंद होती हैं। जिन लोगों को तनाव रहता है हमेशा, वो भी इससे ठीक होता है। जोड़ों का दर्द भी इससे ठीक हो जाता है। पाचन में भी सुधार होता है इसके सेवन से। किडनी को भी मजबूती मिलती है इसके सेवन से। अगर हम और ऑल हेल्थ की बात करें तो इनसे बहुत ही फायदा मिलता है। और दोस्तों, आपको चाहिए मिश्री अपना टेस्ट बढ़ाने के लिए, इसको मीठा करने के लिए। अब दोस्तों आपको बताते हैं कि आपने इस सामग्री को कैसे बनाना है। आपने लिए दो चम्मच अलसी, एक चम्मच chironji, बारह बादाम, दो चम्मच सूखा नारियल का पाउडर, एक मुट्ठी मखाने लेने हैं आपने और मिश्री थोड़ी सी लेनी है अपने टेस्ट के अनुसार। अगर आप इसको फीका ही खा सकते हैं तो वो बेहतर है, अगर नहीं फीका खा सकते तो वो मिश्री डाल लें। जैसे कि डायबिटिक लोगों को मिश्री खाना मना है तो वो मिश्री ना डालें, वो उसका ऐसे ही सेवन करें। अब दोस्तों आपने इन सारी सामग्रियों को मिक्सी जार में डालना है और इसे पीस लेना है, ग्राइंडर कर लेना है इसको अच्छे से। इस तरह से ये ग्राइंड हो जाएगा और आपने इसका सेवन करना है रात को दूध के साथ। जो बड़े लोग हैं वो इसका दो चम्मच सेवन करें रात को सोने से पहले। दो चम्मच आपने लेने हैं और ऊपर से आपने दूध ले लेना है, या फिर ऐसा भी हो सकता है आप दो चम्मच दूध में डाल लें इसको, इस मिश्रण को सारे को जो हमने बनाया है और उसका सेवन करें, या फिर दो चम्मच ऐसे ही खा लें। ये इस खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। और दोस्तों इसके खाने से हमारी अनेक प्रॉब्लम्स दूर हो जाएंगी, क्योंकि अलसी से भी हमें बहुत सारे फायदे मिलते हैं, chironji भी फायदेमंद है और बादाम के तो आप फायदे जानते ही होंगे। सूखा नारियल भी हमारे शरीर के लिए बहुत ही फायदे करता है और मखाने जो अपने आप में एक बेमिसाल औषधि है, उससे भी हमें काफी फायदे मिलते हैं। तो अगर ये सारी औषधियां मिलकर एक औषधि में आ जाए तो हमें कितने फायदे मिलेंगे इससे। और दोस्तों अगर आप इसका सेवन करते हैं तो आप सौ सालों तक बीमार नहीं पड़ेंगे। और दोस्तों छोटे बच्चे इसका एक चम्मच सेवन करें, बड़े आदमी जो है वो दो चम्मच ले सकते हैं और छोटे बच्चे इसका एक चम्मच ही सेवन करें। दोस्तों इसका सेवन करने से आंखों की रोशनी बढ़ जाएगी, शरीर में ताकत आ जाएगी, हड्डियों की कमजोरी है वो दूर हो जाएगी, कैल्शियम की कमी दूर हो जाएगी। इससे किसी भी प्रकार का दर्द हो शरीर में, जोड़ों का दर्द हो, हाथों में दर्द हो, पैरों में दर्द है, वो भी सब इससे ठीक हो जाएगा। पेट के रोग आपके ठीक हो जाएंगे, पाचन तंत्र आपका ठीक रहेगा, immunity पावर आपकी बूस्ट हो जाएगी।
immunity पावर बूस्ट होने से आप वैसे भी अनेक बीमारियों से बचे रहेंगे और दोस्तों आपकी बॉडी स्ट्रांग होगी, स्टील जैसी बॉडी बन जाएगी आपकी, बिल्कुल स्ट्रांग। और दोस्तों इसका सेवन करने से आप अंदर से और बाहर से दोनों तरफ से आप बिल्कुल स्ट्रांग बन जाएंगे। तो दोस्तों आप इस औषधि का सेवन जरूर करें, अपने घर में बनाएं और इससे फायदा उठाएं। अपने बच्चों को भी आप इस औषधि का सेवन कराएं। तो दोस्तों ये थी हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए प्लीज लाइक और शेयर जरूर करना और साथ में हमारे चैनल को भी Subscribe करना और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकन है उसे भी दबा देना ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। धन्यवाद दोस्तों।